जहांगीरपुरी में बुलडोजर पर स्टे का ऑर्डर, ये इतने पावरफुल है, सोचना होगा देश को। अभी जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है जहांगीरपुरी में बुलडोजर पर स्टे का ऑर्डर, ये बहुत सारे सवाल खड़े करता है। पहला सवाल तो यह है कि ये जहांगीरपुरी में जो बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं, कबाड़ी का काम करने वाले, ये अंसार जैसे लोग, ये इतने पावरफुल हैं। अब समझ में आ रहा है कि वो पुलिस के द्वारा पकड़े जाने के बाद भी पुष्पा बनने का जो एटीट्यूड था, वो ताकत कहां से आ रही थी? आप सोचिए, रात को जहांगीरपुरी में बुलडोजर चलने का ऑर्डर आया है और सुबह सुबह सुप्रीम कोर्ट में कौन खड़ा है? कपिल सिब्बल, दुष्यंत दवे, संजय हेगड़े, प्रशांत भूषण, ये सब सुबह सुबह सुप्रीम कोर्ट में खड़े हैं बुलडोजर पे रोक लगाने के लिए। और इनका केस कौन लड़ रहा है इन बांग्लादेशी घुसपैठियों का? जमीयत उलेमाए हिंद। कौन है जमीयत उलेमाए हिंद? वही ऑर्गेनाइजेशन है जो अहमदाबाद में बम ब्लास्ट में जो इस्लामिक आतंकवादी पकड़े गए उनका केस लड़ रही है। यानी आतंकवादियों का केस लड़ने वाली संगठन जमीयत उलेमाए हिंद जहांगीरपुरी के बांग्लादेशी घुसपैठियों का केस लड़ती है। 5 मिनट में सुप्रीम कोर्ट से स्टे का ऑर्डर आता है और वकील कपिल सिब्बल जैसे वकील खड़े होते हैं वहां पर। आप सोचिए कितने पावरफुल है इस प्रकार के ये बांग्लादेशी घुसपैठिए अंसार जैसे लोग। और इसीलिए इतनी हिम्मत है इनमें कि ये पुलिस के ऊपर गोली चला रहे हैं, पत्थर चला रहे हैं रामनवमी के जुलूस पे, हनुमान जन्मोत्सव के जुलूस पे। ये बहुत बड़ा सवाल है आज पूरे देश के सामने। सोचना होगा हमें कि किस प्रकार का ये नेक्सस, किस प्रकार का ये कॉकस, किस प्रकार का बन गया है कि देश में पुलिस पे गोली चलाने वाले लोगों के लिए भी देश के सबसे बड़े वकील और आतंकवादियों का केस लड़ने वाले संगठन खुलेआम सुप्रीम कोर्ट जाते हैं और 5 मिनट में ऑर्डर भी लेकर आते हैं। सोचना होगा देश को।
न्यूज़ 43 चैनल को अब भी सब्सक्राइब करें।